नमस्कार दोस्तों, पंचायत चुनाव 2020 को लेकर सबसे बड़ी खबर जोधपुर हाईकोर्ट से निकलकर आ रही है। बची हुई 4350 ग्राम पंचायतों के चुनाव की व्यवस्था को लेकर लॉटरी पर हाईकोर्ट ने रोक लगा दी और अपनी अगली सुनवाई तीन फरवरी को होगी। पूरी खबर आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। पहली बार यदि आप चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, पंचायत चुनाव से जुड़ी कोई भी अपडेट पाने के लिए। दोस्तों 24 तारीख को जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था, उसके बाद में लॉटरी व्यवस्था को लेकर एक बार फिर बड़ी खबर जोधपुर से निकल कर आ रही है। दोस्तों, हम आपको बता देते हैं कि एक और 12 दिसंबर को नवगठित पंचायतों के अंदर वापस लॉटरी व्यवस्था निकालने की व्यवस्था की गई थी, लेकिन दोस्तों एक बार फिर ये बड़ी खबर आ रही है जो जोधपुर हाईकोर्ट से आ रही है। दोस्तों, आपको बता देते हैं पंचायतों के वार्ड पंच, सरपंच, पंचायत समिति के सदस्यों और जिला सदस्य व प्रधान के आरक्षण की लॉटरी 31 जनवरी, एक व तीन फरवरी को निकाली जानी थी। इसी बीच राजस्थान हाईकोर्ट ने इस लो इसे लॉटरी निकालने की इस प्रक्रिया को चुनौती दी है और इस पर कोर्ट ने गुरुवार को आदेश जारी किया कि लॉटरी प्रक्रिया बिना को, कोर्ट की मंजूरी के बिना लागू नहीं होगी और इसकी अगली सुनवाई तीन फरवरी को होगी। दोस्तों, याचिका करता हूं कि आयोग ने केवल चुनाव स्थगित किए थे, निरस्त नहीं किए थे और इस तरह से दोबारा लॉटरी नहीं निकाली जा सकती है और सरकार के स्तर पर ऐसे आदेश नहीं किए जा सकते। ये खबर आपको हम दिखा रहे हैं कि लगभग 2500 से 3000 पंचायतों में पुनः जो लॉटरी निकालने की व्यवस्था थी उसको जोधपुर हाईकोर्ट ने चुनौती दी है और अब अगली सुनवाई तीन फरवरी को होगी। धन्यवाद।